तो हेलो गाइस, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। तो गाइस आज हम पढ़ने वाले हैं क्लास 10th का chapter number 8 control and coordination का पार्ट नंबर 4, जिसमें हम इस चैप्टर को खत्म करने वाले हैं। इसमें हम पढ़ेंगे Hormones In Animals और डायबिटीज़ क्या होता है और फीडबैक मैकेनिज्म। तो ये तीनों ही टॉपिक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपका Hormones In Animals। Animals मतलब ह्यूमन बीइंग की बात हो रही है इसमें, ठीक है। तो ह्यूमन बींग्स में हमारे कौन-कौन से हार्मोन कहाँ-कहाँ से सिक्रेट और कहाँ पे सिक्रेट होते हैं, ठीक है, तो ये हम पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं Hormones In Animal होता क्या है। Hormones are the chemical substance which coordinate the activity of living organism and their growth. Hormones एक केमिकल सब्सटेंस है जो कोऑर्डिनेट करते हैं लिविंग ऑर्गेनिज्म की डे टू डे एक्टिविटी और उनकी ग्रोथ में, ठीक है। जैसे कि अब दो हार्मोन हमारी हमारे ना, अ, हार्मोन्स जो होते हैं दो ग्लैंड के द्वारा सिक्रीट करे जाते हैं, जैसे कि एंडोक्राइन ग्लैंड और एक्सोक्राइन ग्लैंड। ये दो टाइप की ग्लैंड है, लेकिन इनमें बहुत सारी ग्लैंड्स आती है, जैसे कि हमारी पिट्यूटरी ग्लैंड हो गई, सलाइवरी, ठीक है। तो एंडोक्राइन ग्लैंड क्या होता है, ये डक्टलेस ग्लैंड होती है, मतलब कि इसमें ना कोई डक्ट नहीं होती। अब डक्ट नहीं होती मतलब कि इसमें कोई नर्व नहीं होती, मतलब कि नस नहीं होती जो इसको सप्लाई करती है। These gland secrete their product hormones into the blood. ये ना सीधा ब्लड में अपना क्या हार्मोन सिक्रेट कर देती है, जैसे कि हमारी पिट्यूटरी ग्लैंड और थायराइड ग्लैंड एक्सेट्रा। अब एक्सोक्राइन ग्लैंड क्या होती है, जिसमें डक्ट होती है, इसको हम क्या कहते हैं, duct gland. These gland secrete their hormone या product in the specific location. ये अपना ना, अ, जो हार्मोन है एक स्पेसिफिक लोकेशन पे, मतलब स्पेसिफिक जगह पे सिक्रेट करती है, हर जगह, मतलब ब्लड में नहीं करती ये। जैसे कि अब सलाइवरी ग्लैंड है वो मुंह में करती है ना सलाइवा को सिक्रेट, या हमारे पेट में करती है, नहीं ना। गैस्ट्रिक ग्लैंड, गैस्ट्रिक ग्लैंड हमारे पेट में हमारा जितना भी वो एसिड होता है वो सिक्रेट करती है, ना कि मुंह में। तो ये स्पेसिफिक जगह में करते हैं और वो ब्लड में करते हैं। अब endocrine gland hormones and their function, कुछ जो है आपकी बुक में एंडोक्राइन ग्लैंड दी गई हैं, उनके फंक्शंस और लोकेशन और क्या काम करती है ये सब, ठीक है। सबसे पहले होती है हमारी थायरॉक्सिन ग्लैंड। ये क्या काम करती है, ये जो होती है ये हार्मोन का नाम है थायरॉक्सिन हार्मोन। एंडोक्राइन वो सॉरी हार्मोन का नाम है थायरॉक्सिन और ग्लैंड का नाम है थायराइड, लोकेशन है नियर नेक थ्रोट रीजन, और काम क्या करती है, regulation of metabolism of carbonate, carbohydrate, fat and proteins. देखो थायरॉक्सिन जो होता है वो थायराइड ग्लैंड सिक्रेट करती है नेक या थ्रोट, जो नेक के थोड़ा नीचे वाला हिस्सा होता है वहाँ पे ये क्या करती है, कार्बोहाइड्रेट फैट प्रोटीन को रेगुलेट करती रहती है हमारी बॉडी में। ग्रोथ हार्मोन हमारी पिट्यूटरी ग्लैंड होती है और इसको मास्टर ग्लैंड भी कहा जाता है, ठीक है। मतलब जितनी भी हमारी ग्रोथ होती है ना हाइट से रिलेटेड, वो हमारी सब पिट्यूटरी ग्लैंड सिक्रेट करती है। और ये कहाँ पे पाई जाती है, मिड ब्रेन में, जैसे कि हमने पिछली वीडियो में पढ़ा था कि मिड ब्रेन कहाँ और क्या काम करता है। Regulate growth and development, growth and development regulate करती है।
अब आती है हमारी एडर्नलिन हार्मोन, जो हमारे एडर्नल ग्लैंड सिक्रीट करती है, इसे हम इमरजेंसी हार्मोन भी कहते हैं, अबव the kidneys. अब अब किडनी के ऊपर होती है, ठीक है। Regulation of BP, heart beat, carbohydrate metabolism. देखो अब इसका काम क्या होता है ना, जैसी ना हमें डर लगने लगता है तो ये हमारा बीपी बढ़ा देती है, जैसे कि हमारा हार्ट बीट बढ़ती है डर लगने पे, या हम कुत्ता सामने आ गया, सोचो सोचो आपके सामने कुत्ता आ गया, ठीक है, और वो आपकी तरफ आ रहा है भाग भाग के, तो आपको डर लगेगा, बीपी बढ़ जाएगा, हार्ट बीट बढ़ जाएगी। तो ये कौन कर रहा है, ये एक हार्मोन सिक्रेट हुआ जा रहा है जिसका नाम है एडर्नलिन, और जो एडर्नल ग्लैंड सिक्रेट करती है, ठीक है। इसकी वजह से आपके बीपी और हार्ट बीट बढ़ जाती है, कम हो जाती है। अब इंसुलिन क्या होता है, इंसुलिन का नाम आपने बहुत बार सुना होगा। इंसुलिन पेनक्रियाज से जो ग्लैंड होती है, पेनक्रियाटिक ग्लैंड हमारी सिक्रीट करती है स्टमक के बिलो, बिलो मतलब नीचे। Reduce and regulate blood sugar level. अब ये क्या करती है, ब्लड या शुगर के लेवल को, जब बोलते हैं ना शुगर बढ़ गया, शुगर कम हो गया, डायबिटीज़, ये कौन कंट्रोल करता है, इंसुलिन। इंसुलिन बढ़ गया, इंसुलिन कम हो गया, इसकी वजह से हमें डायबिटीज़ होती है। रिलीजिंग हार्मोन होती है हमारी हाइपोथैलेमस, हाइपोथैलेमस हमारी मिड ब्रेन में पाई जाती है, और ये क्या करती है, stimulate pituitary gland to release hormone. ये क्या करते हैं, हाइपोथैलेमस ना बोलती है कि पिट्यूटरी ग्लैंड को, ओ भाई चल अब क्या हार्मोन सिक्रीट कर दे। तो इसका काम है ये बताना कि पिट्यूटरी ग्लैंड को अब अपना हार्मोन सिक्रीट करना है। सिक्स्थ आता है हमारा सेक्स हार्मोन। हमारे इसमें दो पार्ट आते हैं, मेल्स और फीमेल्स में। मेल्स में जो होता है हमारा होता है टेस्टोस्टेरोन और फीमेल्स में होता है एस्ट्रोजन। टेस्टोजन हम, टेस्टो टेस्टोस्टेरोन हमारा टेस्टिस में पाया जाता है, जो हमारे कहाँ पे, ये दोनों ही मेल या फीमेल में जेनिटल लोअर एब्डोमन एरिया में पाया जाता है, मतलब कि कमर के नीचे वाले हिस्से में पाया जाता है। Change associated with puberty, sex maturity, ये हमारी जब बोलते हैं ना जवानी आ गई तो उस टाइम पे ये सिक्रेट हुआ करते हैं, ठीक है। अब हम पढ़ेंगे कि डायबिटीज़ कैसे होता है और क्या होता है। Disease in which blood sugar level increases, अगर जो डिजीज़ में हमारा ब्लड का ब्लड में शुगर का लेवल बढ़ जाता है तो हमारे डायबिटीज़ होता है। इसका कॉज क्या होता है, due to deficiency of insulin hormone secreted by pancreas that is responsible to control the sugar level sugar level, ठीक है। तो देखो जब हमारी इंसुलिन की कमी हो जाती है ना हमारे कहाँ पे ब्लड में, तो हमें क्या होता है, शुगर हो जाता है। देखो जैसे हमारी इंसुलिन कम हुआ वैसे हमारा क्या हो जाता है, डायबिटीज़, मतलब शुगर लेवल बढ़ जाता है, ठीक है। क्योंकि इंसुलिन जो होता है ब्लड ब्लड में जो शुगर का मात्रा है उसको क्या करता है, कंट्रोल करता है, अपने जितना लाता है, ठीक है, इक्वल कर देता है, तो नलीफाई हो जाता है, तो हमें कुछ नहीं होता। लेकिन जब इंसुलिन कम हो जाता है तो हमारा ब्लड में शुगर का लेवल ज़्यादा हो जाता है, जिसकी वजह से हमें डायबिटीज़ हो जाता है। और इसका ट्रीटमेंट है कि हमें इंसुलिन हार्मोन के बाहर से इंजेक्शन लेने पड़ते हैं, ताकि हम, अगर आप जाओगे ना डायबिटीज़ के पेशेंट को लेके, तो वो जो डॉक्टर होगा वो इंजेक्शन में इंसुलिन के हार्मोन भरेगा और फिर आप में इंजेक्ट कर देगा, ठीक है। पढ़ने वाले फीडबैक मैकेनिज्म, इस चैप्टर का लास्ट टॉपिक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इससे आपका दो या तीन नंबर का क्वेश्चन बन सकता है।
तो ये क्या होता है, द एक्सेसिव और deficiencies और hormone has a harmful effect on our body. Feedback mechanism make sure that the hormone should be secreted in precious quantity at at right time. तो देखो ये भी हो सकता है ना कि हमारे ब्लड में कभी ज़्यादा हार्मोन सिक्रेट हो जाए, कभी कम, तो ये ना हमारी बॉडी के लिए अच्छा नहीं है, हार्मफुल है। तो फीडबैक मैकेनिज्म यही काम करता है कि जो भी हमारे हार्मोन सिक्रीट हो रहे हैं वो एक क्वांटिटी में, मतलब प्रीशियस क्वांटिटी में हमारी सिक्रीट हो, ना कि ज़्यादा हो जाए ना कि कम, एक मतलब लिमिटेड क्वांटिटी में हमारी सिक्रीट हुए और वो भी सही टाइम पे, कभी भी नहीं सही टाइम पे। Feedback mechanism to control the sugar level in blood is as follow. अब ये एक एग्जाम्पल है कि जब ब्लड में शुगर की मात्रा बढ़ जाती है तो क्या होता है, sugar level in the body in the blood rises, sugar की लेवल बढ़ती है। Pancreas detected by cell by pancreas, pancreas के सेल को पता लगता है। सिंथेसाइज ऑफ इंसुलिन, इंसुलिन बनता है, शुगर में रिलीज होता है इंसुलिन, और इंसुलिन जब ज़्यादा होने लगता है तो वो बंद भी हो जाता है। इसकी वजह से हमें क्या नहीं होता, शुगर नहीं होता। लेकिन जब इंसुलिन कम हो जाता है तो हमें डायबिटीज़ हो जाती है, जैसे कि अभी हमने पीछे पढ़ा। तो ये वीडियो और ये चैप्टर यहीं पे खत्म होता है। नेक्स्ट वीडियो से नए चैप्टर की शुरुआत करेंगे, तब तक ले take care your family, bye bye. Video अच्छी लगी तो लाइक करना, चैनल को करना सब्सक्राइब। Thank you.